नमस्कार दोस्त, कैसे आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। कमेंट में पहले बताओ आप लोग कैसे और अभी एग्जाम की तैयारी कैसे चल रही है। तो फ्रेंड्स, आज की क्लास में हम लोग मॉक लगाएंगे मैथ्स का मस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन जो सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। आप SSC के एग्जाम देंगे चाहे बिहार SSC, क्लियर ना, सभी एग्जाम के लिए सभी क्वेश्चन मस्ट इंपोर्टेंट है। तो आज क्लास में समझेंगे इसका बेस्ट तरीका क्या होगा हल करने का, क्लियर है। सभी क्वेश्चन शॉर्ट तरीका बताने की कोशिश करूंगा। तो पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन सामने स्क्रीन में मौजूद है, जल्दी से इसको हल करके बताएं कि आंसर क्या होगा। हर क्वेश्चन को 10 सेकंड टाइम मिलेगा आपको पढ़ने समझने के लिए, तो आंसर बताने की कोशिश करेंगे कि भाई इसका आंसर क्या हो सकता है, है ना। धीरे धीरे क्वेश्चन का लेवल बढ़ेगा जैसे जैसे क्वेश्चन की संख्या भी बढ़ेगी, तो क्लियर है ना। तो पहला क्वेश्चन क्या दे रखा है, उन संख्याओं का गुणनफल ज्ञात कीजिए जिनका महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्तक जो है 8 और 40 है। तो हमको फाइंड करना है दोनों संख्याओं का प्रोडक्ट, है ना। तो दो संख्याओं का प्रोडक्ट इक्वल टू होता है एलसीएम गुने एचसीएफ, है ना। दो संख्याओं का गुणनफल, दो संख्या मान लीजिए ए और बी है, क्लियर ना। इनका गुणनफल जो है, इनका गुणनफल जो होता है एलसीएम, है ना, एलसीएम गुने एचसीएफ होता है, क्लियर है ना। बातें आपको समझ में आ रही है। हमने क्या कहा, दो संख्याओं का प्रोडक्ट इक्वल टू एलसीएम गुने एचसीएफ, क्लियर है। हमको यही दो संख्या का प्रोडक्ट निकालना है, यानी ए बी का वैल्यू निकालनी है आपको, है ना। एलसीएम और एचसीएफ का वैल्यू दे रखा है गाइस 8, या बोले तो 40 और 8, क्लियर है। तो आठ चौक बत्तीस कितना हो जाएगा, 320, यानी दोनों संख्याओं का जो प्रोडक्ट है 320 है, यही करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्लियर ना। तो इसके क्वेश्चन में तो आपको पेन उठाने की जरूरत नहीं थी, बस देखते ही जवाब देंगे आठ त्रिक आठ चौक बत्तीस यानी 320 करेक्ट आंसर, क्लियर ना। जब आपको ये पता रहेगी कंसेप्ट तो बातें आपको समझ में आ रही है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2 को बताएंगे आंसर क्या हो सकता है। क्वेश्चन नंबर 2 बताना क्या है इसका आंसर। देखना कैसे हल करेंगे। बीमारी के कारण एक व्यक्ति का जो वजन है एक महीने में 80 किलोग्राम से घटकर 64 किलोग्राम हो गया, तो व्यक्ति का जो वजन है उसे बताना है कितना प्रतिशत की कमी आ गई। तो ध्यान देना कैसे कर सकते हो इस क्वेश्चन को, ध्यान से समझना। देखिए 80 किलो पहले वजन था, है ना, पहले 80 केजी का था वो व्यक्ति, लेकिन बीमारी हो गई जिसके कारण उसका वजन घटकर कितना होगा, 64 हो गया। आप बोलेंगे बिल्कुल सही, पहले 80 था अब हो गया 65, 65 क्लियर ना, सॉरी 64 है ना, 64। यानी मैं पूछूं कितना कमी हो गया तो आप बोलेंगे गाइस 16 की कमी हो गई, है ना, 16 की कमी हो गई। 16 की कमी किस पर, किस पर भाई, 80 पर। तो जिस पर कमी होती है वो वैल्यू हमेशा नीचे, क्लियर ना, वो वैल्यू हमेशा नीचे पर नीचे। हमको प्रतिशत बतानी है तो गुने में 100 लगाओगे, कितना आएगा, सोलह पचासी, पाँच से काटोगे 20% में क्या हो जाएगी, इसके वजन में कमी आ जाएगी, 20% उसका वेट कम हो जाएगा, ये शुद्ध आंसर हो जाएगा, नो मिलावट। क्या आपको बात समझ में आई? पहले 80 था, 64 आ गया, 16 की कमी हो गई, 16 की कमी 80 पर तो 100 पर कितना, तो सोलह पच्चीस अस्सी, पाँच से काटोगे 20% करेक्ट आंसर।
क्लियर ना, 20% करेक्ट आंसर। बातें आपको समझ में आई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। 10 वस्तुओं का जो औसत मूल्य है 89 रुपया है, है ना। यदि एक वस्तु का जो मूल्य है 35 रुपया है तो शेष जो रिमेनिंग 9 वस्तुओं का औसत मूल्य क्या होगा ये हमको बताना है। ध्यान देना, थोड़ी सी ध्यान देना। 10 वस्तुओं का औसत मूल्य कितना है 89, तब मैं पूछूं दसों वस्तुओं का टोटल मूल्य कितना होगा, है ना, सम, है ना, सम। मैं पूछूं सम बोले तो योग, टोटल, टोटल 10 वस्तुओं का मूल्य कितना होगा, है ना। तो सम बराबर क्या होता है, योग बराबर होता है औसत गुने टोटल नंबर, यानी टोटल जितना आंकड़ा रहेगा, क्लियर ना। तो औसत यानी एवरेज दिया गया है कितना इसका 89, है ना, मूल्यों का एवरेज कितना है 89, और टोटल वस्तुएं कितने हैं 10, दस, दस से मल्टीप्लाई कर दो कितना हुआ 890, है ना, 890। यानी 10 वस्तुओं का टोटल मूल्य कितना आ गया 890 आ गया, है ना, 890 आ गया। आपको बातें समझ में आ रही है ना, 890 क्या है, ये आपका 10 वस्तुओं का प्राइस है, हाँ है ना, क्लियर ना। जिसमें से एक वस्तु का जो प्राइस है 35 है, एक वस्तु का प्राइस कितना है 35 है, 10 वस्तु का प्राइस कितना है 890 है, उसमें से एक वस्तु का प्राइस कितना है 35 है। अगर मैं इसमें से इसको माइनस कर लूंगा 35 को तो कितना आ जाएगा भाई आठ सौ, आठ सौ पचपन, है ना, 855। ये जो है अब कितने वस्तुओं का प्राइस होगा, 9 वस्तुओं का ना, 9 वस्तुओं का ना, हाँ है ना, 9 वस्तुओं का ना। तो हमसे पूछा 9 वस्तुओं का औसत मूल्य बताओ, औसत मूल्य बताओ, तो ये आपका 9 वस्तुओं का क्या आ गया, आपका प्राइस आ गया, बोले तो सम आ गया। औसत निकालने के लिए क्या करोगे, एवरेज निकालने के लिए क्या करते हैं, एवरेज निकालने के लिए टोटल वस्तुओं का सम, है ना, यानी टोटल आंकड़ों का योग, यानी टोटल आंकड़ों का योग कितना आ गया 855 आ गया। और टोटल आंकड़ा कितना निकालना है, 9 आंकड़ा का, तो 9 से डिवाइड कर देंगे, यानी आंकड़ों की संख्या काटोगे तो कितनी बार में कटेगा 95 में ना, और 95 ही करेक्ट आंसर हो जाएगा, हाँ है ना। बताओ बहुत ही सिंपल और साधारण सा क्वेश्चन था, क्लियर है ना, हाँ है ना। पहले हमने सम निकाला, है ना, उसमें से एक वस्तु का प्राइस 35 दे रखा था, हमने माइनस करके उसको हटा दिया, तब बचा अब 9 वस्तु का प्राइस। ये कितना है, 9 वस्तु का प्राइस है 855। तो एवरेज बतानी है, औसत बतानी है, तो टोटल जो है वस्तुओं का सम और टोटल वस्तुओं की आंकड़ा बोले तो संख्या, है ना, तो 9 से डिवाइड करोगे 95 करेक्ट आंसर होगा ना, क्लियर है ना, हाँ है ना। बताओ किसी को दिक्कत, आप बोलेंगे बिल्कुल नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ। अगला क्वेश्चन मेरे भाई बताना, ये भी बहुत ही अच्छा और शानदार क्वेश्चन है। कैसे करेंगे, एक संख्या 350 में पहले 20% की वृद्धि होती है। एक संख्या जो है 350 में जिस पर 20 परसेंट की वृद्धि हो बाद में फिर 25 परसेंट की कमी हो जाती है, तो नई संख्या बताना है, है ना। वृद्धि कमी के बाद जो नया संख्या बना वो क्या है, है ना। तो ध्यान देना, थोड़ी सी ध्यान देनी है आपको। देखिए 350 वो संख्या है, है ना, 350 वो संख्या है, एक लाइन में खत्म कर देंगे। 350 वो संख्या है, उस पर 20 परसेंट की वृद्धि हो गई, है ना, 20 परसेंट की वृद्धि हो गई। 20 परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू एक बट्टे पाँच होता है, यानी पाँच पर एक वृद्धि यानी छः बट्टे पाँच होगा, हाँ है ना, बताओ छः बट्टे पाँच होगा। आप बोलो कैसे, देखो 20 परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू कितना होता है, एक बट्टे पाँच होगा, है ना। वृद्धि हो रही है तो नीचे वाला ओरिजिनल वैल्यू होता है, पाँच पर एक की वृद्धि तो छः बट्टे पाँच तो ही होगा, हाँ है ना। आप बोलेंगे बिल्कुल सही। नेक्स्ट आगे देखा पच्चीस परसेंट की कमी, तो उसी प्रकार पच्चीस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू एक बट्टे चार, चार पर एक की कमी यानी तीन बट्टे चार होगा, हाँ है ना। आप बोलेंगे करेक्ट है, बातें आपको समझ में आ रही है, ऐसे दिया गया है। अब ध्यान देना, देखिए कटेगा कोई पाँच सत्ते पैंतीस यानी सत्तर आएगा, क्लियर ना। ये कर सकते हो चार से, है ना, चार से इसको बोल मान लीजिए दो कर देते ये तीन कर देते हैं, और दो से ये कितना होगा पैंतीस, और तीनों गुना कर लो कितना आएगा, यानी पैंतीस गुना नाइन यानी तीन सौ पंद्रह, तीन सौ पंद्रह सूद आंसर, तीन सौ पंद्रह सूद आंसर, नो मिलावट, क्लियर है ना। प्योर सूद कितना होगा तीन सौ पंद्रह, करेक्ट आंसर कर लेना। क्या आपका आंसर आया इतना? आप बोलेंगे बिल्कुल ये सूद आंसर है तीन सौ पंद्रह। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चलो अगला क्वेश्चन बताना, अगला क्वेश्चन बताना, इसका जवाब क्या होगा कमेंट करो। देखिए कैसे करेंगे, एक व्यापारी अपने वस्तु पर क्रय मूल्य से पंद्रह प्रतिशत अधिक मूल्य अंकित करता है यानी मार्कअप करता है, क्लियर ना। फिर भी उस पर बीस परसेंट की छूट देता है तो उसका हानि प्रतिशत बताइए, मतलब फिर वो उस पर बीस परसेंट को छूट दे दिया तो बताइए उसको कितना परसेंट का लॉस हो गया। तो ध्यान देना कैसे कर सकते हो। देखिए जो व्यापारी है, एक व्यापारी अपने वस्तु को क्रय मूल्य से पंद्रह प्रतिशत अधिक अंकित करता है। देखिए यहाँ पर क्रय मूल्य नहीं है तो लेट में हमने क्रय मूल्य एज्यूम कर लिया, मैंने मान लिया क्रय मूल्य हंड्रेड रुपया है और क्रय मूल्य अपने आप में सौ परसेंट ही होता है, क्लियर ना, क्लियर है। तो मैं पूछूँ मार्कअप कितना हो जाएगा, बोलो मार्क प्राइस कितना हो जाएगा यानी अंकित मूल्य, तो पंद्रह प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत अधिक मार्कअप करता है, है ना। तो क्रय मूल्य यानी सौ रुपये में खरीद के लाया, पंद्रह रुपया बढ़ा देगा, यानी अब मार्क प्राइस कितना होगा एक सौ पंद्रह रुपया होगा, हाँ या ना, बताओ एक सौ पंद्रह रुपया होगा। आप बोलेंगे बिल्कुल सही। चलिए आगे दे रखा है मेरे भाई, फिर भी उस पर मतलब उस पर बीस परसेंट का डिस्काउंट देता है। डिस्काउंट हमेशा किस पर दी जाती है, मार्क प्राइस पर, है ना। डिस्काउंट हमेशा किस पर दी जाती है, मार्क प्राइस पर। तो मार्क प्राइस कितना है, मार्क प्राइस कितना है मेरे भाई एक सौ पंद्रह। मैं पूछूँ डिस्काउंट बताओ कितना होगा, तो एक सौ पंद्रह पर, एक सौ पंद्रह पर बीस प्रतिशत का डिस्काउंट है ना, बीस प्रतिशत का डिस्काउंट दे दो तो बीस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू कितना होगा, एक बट्टे पाँच, यानी पाँच पर एक का डिस्काउंट यानी चार बट्टे पाँच होगा, हाँ है ना। आप बोलेंगे बिल्कुल सही, पाँच से काट लेते, अगर मैं पाँच से इसको काटूँ, पाँच से काटूँ तो पाँच दूना का दस, है ना, पाँच दूना का दस, पाँच सत्ते पैंतीस, और सत्ताईस चौके कितना होता है मेरे, सत्ताईस चौके नाइन्टी टू, यानी जो है डिस्काउंट, सॉरी डिस्काउंट बोला हूँ एस पी, एस पी यानी सेलिंग प्राइस। अगर ध्यान से समझ लेना भाई, अगर, अगर एक सौ पंद्रह रुपये मार्क प्राइस है, उस पर बीस परसेंट का डिस्काउंट दे दोगे तो कितने में बेचोगे, नाइन्टी टू रुपये में बेचोगे, है ना, नाइन्टी टू रुपये में बेचोगे। आप बोलेंगे बिल्कुल सही, मैं नाइन्टी टू रुपये में बेचूंगा, करेक्ट। ये बात आपको समझ में आई। हमने कैसे किया, क्रय मूल्य लेट भी हमने माना सौ है, पंद्रह परसेंट बढ़ाकर मार्कअप कर दिया, यानी अंकित मूल्य कितना होगा, एक सौ पंद्रह हो गया। एक सौ पंद्रह पर बीस परसेंट का डिस्काउंट दे दिया गया तो वस्तु को बेचा कितना में होगा, नाइन्टी टू रुपए में। इतनी आपको बातें समझ में आ रही है, हाँ है ना, किसी को दिक्कत नहीं होगी। तो हमसे पूछा गया हानि प्रतिशत बता दो, ध्यान देना। देखिए सौ में वस्तु खरीदा, सौ रुपये में वस्तु खरीदा और नाइन्टी टू में सेल कर दिया, कितनी की हानि हो गई, आठ प्रतिशत ना, यही तो शुद्ध आंसर है, आठ प्रतिशत शुद्ध आंसर। क्या आपको दिक्कत है इस क्वेश्चन में? आप बोलेंगे बिल्कुल नहीं, थोड़ा सा भी दिक्कत नहीं है। दिक्कत नहीं है तो भाई अगला क्वेश्चन बनाओ। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बताना, ये भी एक बहुत ही अच्छा और शानदार क्वेश्चन, ध्यान देना। देखिए एक 120 मीटर लंबी ट्रेन 60 किलोमीटर पर आवर की गति से चलते हुए एक पुल को 18 सेकंड में पार कर लेती है। तो पुल की लंबाई ज्ञात करना है, ध्यान से समझना इसको कैसे कर सकते हैं। हमको पुल की लंबाई निकालनी है ना, ध्यान देना। देखिए मैं पूछूं मेरे भाई, स्पीड बराबर, स्पीड बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन में टाइम, यही ना होगा। आप बोलेंगे बिल्कुल सही, यानी चाल बराबर होता है मेरे भाई दूरी बट्टे समय, है ना, दूरी बट्टे समय। ध्यान से समझना, जो आपका चाल है गंदे नजरों से देखोगे तो 60 किलोमीटर पर आवर में दिया, मतलब घंटा में दे रखा है, और टाइम जो है सेकंड में है, तो घंटा को सेकंड में चेंज करना पड़ेगा ना मेरे भाई। तो जो आपका स्पीड है किसमें, 60 किलोमीटर पर घंटे में दे रखा है और टाइम 18 सेकंड में है, तो इस 60 किलोमीटर प्रति घंटा को हमको सेकंड में लेकर जाना पड़ेगा, यानी चेंज करना पड़ेगा। तो चेंज करने के लिए कुछ नहीं, पाँच बट्टे अठारह से डिवाइड कर दो, सॉरी गुना कर दोगे, मल्टीप्लाई कर दोगे, क्लियर ना। 60 में करोगे, पाँच बट्टे अठारह से गुना करोगे तो मीटर पर सेकंड में आ जाएगा ना, क्लियर है ना। चलो अब डिस्टेंस, देखो डिस्टेंस को ध्यान से समझना, यहाँ पे कंसेप्ट है, ध्यान ध्यान देना थोड़ी सी। जो आपका डिस्टेंस रहेगा, जो आपका डिस्टेंस होगा यहाँ पे, जो ट्रेन की लंबाई रहेगी और ब्रिज की लंबाई, इन दोनों का जो सम होगा यानी जोड़ होगा, योग होगा, वो डिस्टेंस के बराबर होगा। हमने क्या कहा, जो डिस्टेंस रहेगा यानी ट्रेन की लंबाई है ना, ट्रेन की लंबाई, जो ट्रेन की लंबाई होगी टी एल यानी ट्रेन की लंबाई, और प्लस में ब्रिज का लंबाई यानी बी एल, यानी बी से ब्रिज, एल से लेंथ, क्लियर ना, दोनों का सम डिस्टेंस के बराबर होगा और बट्टे में क्या होता है, टाइम। बात क्या आपको समझ में, हमने यहाँ पे स्पीड रखा और जो डिस्टेंस है ट्रेन की लंबाई और ब्रिज की लंबाई और बट्टे में टाइम, क्लियर ना। तो साठ बट्टे पाँच बट्टे अठारह कर ही सकते हो यहाँ पे। और यहाँ पे क्या होगा, ट्रेन की लंबाई 120 दे रखा है और जो ब्रिज की लंबाई तो हमको फाइंड ही करनी है, और टाइम है 18 सेकंड, और 18 से 18 काट सकते हो, पैर से पैर काट दिया हमने। अब यहाँ छप्पन से तीस यानी तीन सौ, तीन सौ में से 120 माइनस कर लोगे, यानी जो ब्रिज की लंबाई होगा 180 मीटर हो जाएगा, यही करेक्ट आंसर होगा, है ना।
180 मीटर होगा, यही शुद्ध प्योर आंसर होगी। क्या आपको दिक्कत इस क्वेश्चन में थोड़ी सी भी परेशानी नहीं होनी चाहिए, क्लियर ना। बहुत छोटा और सिंपल सा कंसेप्ट लगाया आपने, मतलब हमने, और विद इन सेकंड में क्वेश्चन को उड़ा सकते हो आप। चलो चलो आते हैं मेरे भाई अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन समझो, कपड़े की एक दुकान में शर्ट पर 30% की छूट की घोषणा की गई और रिवान, जो रिवान है छूट में 810 रुपये बचाना चाहता है, क्लियर ना, डिस्काउंट पर 810 रुपये बचाना चाहता है। तो ऐसा करने के लिए उसे कितनी शर्ट खरीदनी चाहिए ताकि प्रत्येक शर्ट का जो अंकित मूल्य है, मतलब यदि प्रत्येक शर्ट का जो अंकित मूल्य है 540 रुपया दे रखा है। ध्यान समझना, ये बहुत ही कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, थोड़ी सी दिमाग लगानी है, अब कंसेप्ट नहीं लगाना है, दिमाग लगाना है, है ना। ये लॉजिकल क्वेश्चन है। एक कपड़े के दुकान पर 30% के डिस्काउंट देने की घोषणा की गई है ना माइक से, क्लियर ना। और जो व्यक्ति जो कपड़ा खरीदना चाहता है, जो रिवान है, 810 रुपये बचाना चाहता है, है ना, 810 रुपये वो बचाना चाहता है, जबकि जो शर्ट का मार्क प्राइस है 540 रुपये है ना, वो एक शर्ट की मार्क प्राइस कितनी है 540। तो बताओ कितना शर्ट खरीदे वो कि उसके पास 810 रुपये बच जाए, ये क्वेश्चन है। तो ध्यान देना कैसे कर सकते हो, थोड़ी सी दिमाग आपको लगानी है, लॉजिकल क्वेश्चन है तो लॉजिकल से हल करेंगे हम। देखिए 30% का डिस्काउंट दिया है ना, और मार्क प्राइस कितना है 540, यानी मार्कअप कितना है 540, यानी अंकित मूल्य मेरे भाई कितना है 540 है, उस पर 30% का डिस्काउंट दे दो, है ना, 30% का डिस्काउंट दे दो, माने एक शर्ट का दाम 540 है, इस पर 30% का डिस्काउंट दे दो। तो ध्यान देना 30% डिस्काउंट निकालो, एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से ये एक जीरो, दोनों जीरो खत्म, गुना करो कितना होगा मेरे भाई एक सौ बासठ आएगा ना, चार तीन बारह दो हाथ एक और पाँच तीन पंद्रह एक सोलह, एक सौ बासठ शुद्ध है। ये जो एक सौ बासठ क्या है आपका डिस्काउंट है, यहाँ पे लिख देना डी फॉर डिस्काउंट होगा, क्लियर ना। ये एक सौ बासठ क्या है डिस्काउंट है, मतलब 540 पर एक सौ बासठ का डिस्काउंट आपको मिलेगा, 540 पर एक सौ, एक सौ बासठ का डिस्काउंट मिलेगा एक शर्ट पर, एक शर्ट पर। तो वैसे कितना शर्ट खरीदे ताकि उसको, ताकि इसको 810 रुपया बच जाए। तो इसको ऑप्शन से करो, option number, option number A में 6 है, बी में 5 है और सी में 4 है और डी में कितना है मेरे भाई 8 है, यही दे रखा है ना, ध्यान देना। कितना शॉर्ट खरीदे रिवान जो 810 रुपया बचा ले, तो ये शॉर्ट का क्या है आपका, शॉर्ट का नंबर है, मतलब कितना, कितना शॉर्ट है, शॉर्ट की संख्या है, यहाँ पे 6 शॉर्ट, 5 शॉर्ट, 4 शॉर्ट, 8 शॉर्ट। हमको बचाना है 810, है ना, 810 रुपये बचानी है, क्लियर है। तो बताओ कितना शॉर्ट खरीद दे, शॉर्ट की संख्या से गुना कर दोगे तो आपका निकल जाएगा ना पूरा बचा हुआ पैसा यहाँ छः से गुना करें, यूनिट डिजिट से चले जाते हैं। देखिए यहाँ पे छः है और यहाँ पे दो है, गुना करो छः दुना का अठारह, यूनिट डिजिट आठ हो गया, यहाँ पर जीरो है, ये गलत हो गया। अगर मैं पाँच को उठाऊँ, पाँच दूना का दस, पाँच दूना का दस, ये करेक्ट आंसर, काम खत्म। अगर मैं चार को उठाऊंगा, चार दूना का आठ, आठ यहाँ पे नहीं, ये भी गलत। आठ को उठाऊंगा, आठ दूना का सोलह, ये भी गलत, यानी पाँच आपका शुद्ध आंसर हो जाएगा। यानी पाँच शॉर्ट उसको खरीदना पड़ेगा ना, पाँच से मल्टीप्लाई कर दो, यानी टोटल पैसा आपका बच जाएगा आठ सौ दस रुपया। हाँ है ना, आपको क्लियर हुई ये क्वेश्चन, थोड़ी सी भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। कैसे किया हमने, डिस्काउंट निकाला एक सौ बासठ, एक शॉर्ट पर एक सौ बासठ का डिस्काउंट, तो बताओ कितना शॉर्ट खरीदे वो ताकि आठ सौ दस रुपये बच जाए। तो ऑप्शन में शॉर्ट की संख्या दे रखी है, संख्या से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आठ सौ दस रुपये बचाने के लिए कितनी शॉर्ट खरीदनी चाहिए रिवान को। क्लियर है ना। चलो चलो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये एक अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान देना। दस और दस और पाँच मीटर आयामों वाले कमरे में रखे जा रखे जा सकने वाले सबसे लंबे खंबे की लंबाई कितनी होनी चाहिए, ध्यान देना। हमको सबसे लंबा खंबा, अगर आप रूम में बैठे हो, है ना, अगर आप रूम में बैठे हो, इसको भी लॉजिकली सोचो, अगर आप एक रूम में बैठे हो, उस रूम में मैं बोलूँ एक लंबा खंबा रखना है ऐसे, है ना, तो किस प्रकार रखोगे कि सबसे लंबा खंबा हटेगा। डायरेक्ट इस दीवार से इस दीवार पर रखोगे तो खंबा उतना बड़ा नहीं रहेगा। अगर मैं कोने से कोने रखूं, है ना, कोने से कोने, तो लंबा, जो लंबा खंबा रखा जाएगा रूम में, है ना, यानी कमरे में, तो हमको कोने से कोने, मतलब कोने से कोने मतलब क्या, विकर्ण, है ना, विकर्ण यानी डायगोनल, क्लियर ना। तो हमको निकालनी यहाँ पे विकर्णों की लंबाई यानी डायगोनल की लंबाई, क्लियर ना। तो डायगोनल की लंबाई कैसे निकालते हैं, ध्यान देना। जो आपका भुजा दे रखा है, है ना, जो भुजा कितना है दस दस और पाँच, इसका स्क्वायर कर दो तो दस का स्क्वायर, है ना, दस का स्क्वायर और क्या है मेरे भाई, दस का स्क्वायर और पाँच का स्क्वायर, सभी के स्क्वायर का दो डायगोनल आ जाएगा। तो इसका हुआ सौ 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 और ये पाँच पच्चीस, दो सौ पच्चीस और दो सौ पच्चीस का स्क्वायर रूट पंद्रह, है ना, यानी पंद्रह मीटर का लंबा क्या होगा, खंबे रखे जाएंगे। सबसे लंबा कितना होगा, पंद्रह मीटर का खंबा उस कमरे में रखने के लिए। बातें आपको समझ में आई है ना, हमको डायगोनल की लंबाई पूछी गई है ना, डायगोनल की बातें आपको क्लियर है। इस क्वेश्चन में थोड़ी सी दिमाग लगानी थी, है ना। चलो ये तो बहुत छोटा और सिंपल सा क्वेश्चन था, अगर इसमें किसी को डाउट है तो भाई चेकअप कराना पड़ेगा आपको, क्लियर ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बताते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत ही अच्छा और शानदार है, इसमें ध्यान देना। 400 मीटर लंबी एक वृत्ताकार दौड़ में ए और बी समान बिंदु से एक ही समय पर क्रमशः 10 मीटर पर सेकंड और 16 मीटर पर सेकंड की गति से दौड़ना शुरू करते हैं और समान दिशा में दौड़ते हुए समय वे कितने समय बाद पहले प्रारंभिक बिंदु पर पहुंचे गए। मतलब जहां से दौड़ना शुरू किया तो कितने समय बाद वो दोनों आकर वहीं पर मिल जाएंगे। ध्यान देना, मैं फोटो से समझाने की कोशिश करूँ। ये एक वृत्ताकार हो गया, क्लियर ना, ये वृत्ताकार जिस पर दौड़ है ए और बी, यहाँ पर ए है यहाँ पर बी है, दोनों साथ ही दौड़ है, दोनों का स्पीड दस और सोलह है, है ना, ए का दस है और बी का सोलह है मीटर पर सेकंड में, क्लियर ना। यहाँ से दोनों दौड़ना चालू किए एक साथ एक ही दिशा में, ऐसे ऐसे दौड़ते जाएंगे, ऐसे ऐसे दौड़ते जाएंगे और यहाँ पर पहली बार, है ना, एक साइकिल मतलब एक राउंड बोलो तो एक साइकिल करने में इसको कितना टाइम लगेगा ये हमको बतानी है। क्वेश्चन आपने समझाना। चलिए तो मैं पूछ रहा हूँ पहले का टाइम बताइए, मतलब ए का टाइम बताइए कि दौड़ने में कितना समय लिया होगा। देखिए टाइम बराबर, टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन स्पीड। डिस्टेंस कितना है 400 है ना, 400, ये 400 टोटल दूरी है, है ना, 400। ये राउंड कितने का है 400 और स्पीड कितना है 10 है। काटो कितनी बार में कटेगा 40, यानी 40 सेकंड में ए क्या कर देगा दौड़ देगा, क्लियर ना। उसी प्रकार मैं बी का टाइम पूछूं, बी का तो उतना ही दूरी तय करता है 400 किलोमीटर, कितने की स्पीड थे 16 की स्पीड थे, तो कितना होगा सोलह दूना बत्तीस, सोलह पच्चीस अस्सी, पच्चीस सेकंड में, है ना, 25 सेकंड में दौड़ देगा। बातें आपको समझ में आ रही है, हमने यहाँ से टाइम निकाला, दोनों का टाइम ए चालीस सेकंड में बी आए और बी 25 सेकंड में दौड़ देगा। ये प्रारंभिक बिंदु पर एक समय मतलब एक साथ ये कब पहुंचेंगे प्रारंभिक बिंदु पर ध्यान देना, दोनों को निकालना है ना, तो दोनों को निकालना है तो एक ही बार हम एलसीएम ले लेंगे, है ना, एलसीएम लिया जाता है। तो 40 और 25 का एलसीएम, 40 और 25 का एलसीएम चार पच्चीस बीस, पच्चीस चौके सौ, यानी दो सौ, दो सौ क्या होगा आपका सेकेंड टाइम लगेगा, 200 सेकंड में दोनों पहुंच जाएंगे, क्लियर ना। हम यहाँ से एलसीएम ले लेंगे दोनों का स्पीड है और दोनों के टाइम का, क्लियर ना। तो इससे आपका पता चल जाएगा टाइम कितना लगेगा। बात आपको क्लियर है ना, 200 सेकंड में ये पहुंच जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ। अगला क्वेश्चन मेरे भाई समझना, दो संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक उनके महत्तम समापवर्तक का 15 गुना है। लघुत्तम समापवर्तक और महत्तम समापवर्तक का जो योगफल है 112 है। यदि एक संख्या 35 है तो दूसरी संख्या फाइंड करनी है, कैसे करोगे? इसमें आपको दिमाग लगाना है थोड़ी सी, है ना, थोड़ी सी दिमाग लगानी है। तो थोड़ी सी दिमाग लगाओ मेरे भाई, गलत जगह नहीं यूज करना, ध्यान देना। दो संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक उनके महत्तम बोले तो एचसीएफ का 15 गुना है। एलसीएम जो मेरे भाई है, ध्यान समझना, जो एलसीएम है एचसीएफ का, एचसीएफ का कितना है भाई 15 गुना है, तो 15 से मल्टीप्लाई, ये एक लाइन खत्म। नेक्स्ट लाइन पर आते हैं, एलसीएम और एचसीएफ का सम है ना, एलसीएम, एलसीएम और प्लस में एचसीएफ का जो सम है 112, स्टेप बाय स्टेप चलेगा, 112 दे रखा है, क्लियर है, इतनी बातें क्लियर हुई, ध्यान समझना। एलसीएम और एचसीएफ का सम 112 है, यहाँ से एलसीएम का वैल्यू कितना है एचसीएफ गुने 15, तो एलसीएम की जगह पर ये वैल्यू मैं पुट कर ही सकता हूँ ना, क्योंकि दोनों तो बराबर ही है। तो क्या लिख सकते हो 15 एचसीएफ है ना, गुना करो 15 एचसीएफ और ये एचसीएफ जोड़ोगे तो यानी डायरेक्ट मैं यहाँ पे 16 एचसीएफ कर सकता हूँ, हाँ है ना, क्लियर ना। और इक्वल में 112, मतलब एचसीएफ का वैल्यू पूछूं तो कितना होगा सोलह सत्ते एक सौ बारह होता है।
क्लियर ना? यानी एचसीएफ का वैल्यू कितना आ गया, सोलह, सात आ गया, क्लियर ना? चलो नेक्स्ट लाइन पर आते हैं। यदि एक संख्या कितनी है, थर्टी फाइव है, तो दूसरी संख्या बतानी है। डिटो पहला जो क्वेश्चन हमने बताया वही कंसेप्ट लगाना है। दो संख्याओं का प्रोडक्ट बराबर एलसीएम गुने एचसीएफ होता है। दो संख्याओं का प्रोडक्ट यानी ए गुने बी बराबर एलसीएम, एलसीएम गुने एचसीएफ, क्लियर ना? एलसीएम गुने एचसीएफ होगा, क्लियर है? आप बोलेंगे बिल्कुल सही। दो संख्याओं का प्रोडक्ट हमसे दूसरी संख्या पूछी गई है जिसमें से एक संख्या थर्टी फाइव है, यानी बी का वैल्यू पूछा गया है, हाँ है ना, बी का वैल्यू पूछा गया है। और जो एलसीएम है, एलसीएम का फिर वैल्यू यहाँ पे क्या रखोगे, पंद्रह एच सी एफ, है ना, पंद्रह, पंद्रह एच सी एफ, क्लियर है? और गुने में H C F, H C F. चलो तो ध्यान देना, यहाँ पे मैं पूछूं तो पंद्रह एच सी एफ इसमें गुना करो, यानी कितना होगा पंद्रह एच सी एफ का स्क्वायर, है ना यार भाई, एच सी एफ और एच सी एफ, अगर मैं एक्स एक्स रखूंगा तो एक्स स्क्वायर होगा, हाँ है ना, तो एच सी एफ का स्क्वायर बोलो तो मेरे भाई एच सी एफ का होल स्क्वायर ही होगा ना, दो बार है तो, क्लियर है ना। चलिए तो एच सी एफ की जगह पर मैं क्या रख सकता हूँ, सात, क्योंकि हमने सात फाइंड किया है, तो सात का स्क्वायर और सात के स्क्वायर कितना होगा, उनचास होता है, क्लियर ना। और इधर थर्टी फाइव गुने बी, बातें क्लियर हुई। और मैं यहाँ से अगर मैं काटने की कोशिश करूँ, काटने की, तो इसको काटो पाँच से, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच तीन पंद्रह और सात सात से उनचास होगा, यानी बी का वैल्यू कितना होगा मेरे भाई, बी का वैल्यू इक्कीस, यानी दूसरा जो नंबर है, दूसरी जो संख्या है ट्वेंटी वन होगा, दो के सामने एक, क्लियर ना, दो के सामने एक, ये हुआ करेक्ट आंसर। बातें क्लियर हुई, हाँ है ना। बताओ स्टेप बाय स्टेप हमने बताया, ऐसे करेंगे नहीं, इसको दिमाग से हल करेंगे, क्लियर नहीं, जल्दी जल्दी करना है, इसको लिखना नहीं है, है ना, जब एग्जाम में आप बनाओगे तो, क्लियर है, लेकिन समझाना है तो लिखना पड़ेगा। चलो ध्यान से समझना आप। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलो अगला क्वेश्चन बनाते हैं। देखिए मेरे भाई इसको कैसे कर सकते हो, ध्यान से समझो, सिंपल और साधारण क्वेश्चन है। ए अनुपात बी यानी ए बी का रेशियो और, और, और ए बी का रेशियो और बी सी का रेशियो, और हमसे पूछा क्या गया, वो सॉरी सॉरी प्लस में दे रखा है, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ A plus, A plus B का जो रेशियो और बी प्लस सी का जो रेशियो और सी प्लस ए का रेशियो, ऐसे पूछा गया, इसका वैल्यू पूछा गया। तो सिंपल सी क्वेश्चन है, बस वैल्यू रखना है आपको। ए और बी का वैल्यू पाँच प्लस सात, पाँच प्लस सात है, ए और बी का वैल्यू पाँच प्लस छः है, सॉरी मेरे भाई क्या हो रहा है, पाँच प्लस छः है, रेशियो लगाओ। B plus C, B plus C छः अनुपात सात, छः अनुपात सात, और सी और ई का क्या लिखोगे, सी का वैल्यू सात है, है ना, सी का वैल्यू सात है तो ए का वैल्यू कितना है, पाँच है, पाँच है तो जोड़ दो, तो बस सात पाँच छः पाँच ग्यारह, सात आई कितना हो जाएगा छः तेरह, और ये कितना सात पाँच बारह, यही तो होगा करेक्ट आंसर, है ना, यही करेक्ट आंसर होगा ना, ग्यारह तेरह बारह रेशियो में, है ना। बहुत ही सिंपल साधारण क्वेश्चन था, बस आपको वैल्यू रखकर जोड़ना था, तो इसमें दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, तो आंख बंद करके आप हल कर सकते हो। चलो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं मेरे भाई अगला क्वेश्चन पर। एक दुकानदार वस्तु पर बारह परसेंट वस्तु को बारह परसेंट लाभ पर बेचता है, वास्तविक वजन से पंद्रह परसेंट कम वजन का प्रयोग करता है, तो उसका कुल लाभ प्रतिशत बताइए कि कितना उसको प्रॉफिट हो गया अगर पंद्रह परसेंट कम वजन तौला तो। क्लियर ना। देखिए कॉस्ट प्राइस अपने आप में क्या होता है हंड्रेड परसेंट, तो मैं पूछूं सेलिंग प्राइस बता दूं यानी एसपी, तो बारह परसेंट का प्रॉफिट हो गया, सौ पर बारह परसेंट का प्रॉफिट यानी सेल किया होगा एक सौ बारह रुपये में, है ना, तभी तो बारह बारह परसेंट का प्रॉफिट होगा। क्लियर है ना। चलो तो मैं पूछूं भाई मेरे ओरिजिनल, मैं पूछ रहा हूँ ओरिजिनल प्राइस बताओ क्या होगा, ओरिजिनल प्राइस, तो ध्यान से समझना, ओरिजिनल प्राइस मतलब ओरिजिनल कॉस्ट प्राइस क्या होगा अगर वह पंद्रह परसेंट कम वजन तोलेगा, सौ पर पंद्रह परसेंट कम वजन तोला उसने, यानी यानी उसका ओरिजिनल प्राइस कितना हो जाएगा एट्टी फाइव, यानी कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा अब एट्टी फाइव होगा, है ना। अरे मेरे भाई कॉस्ट प्राइस अपने आप में हंड्रेड परसेंट, हमने क्या कहा कॉस्ट प्राइस क्रय मूल्य अपने आप में सौ परसेंट होता है, पंद्रह परसेंट कम वजन तोलेगा, है ना, पंद्रह परसेंट कम वजन तोलेगा तो अब उसका कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा एट्टी फाइव होगा, है ना, सौ में से पंद्रह घटा लो एट्टी फाइव आएगा। क्लियर ना, ये पचासी रुपया होगा। सेल किया एक सौ बारह में और बेच खरीद के लाया पचासी में, यानी कितना का प्रॉफिट होगा, माइनस कर लो सत्ताईस का प्रॉफिट होगा, है ना, सत्ताईस का प्रॉफिट होगा। क्लियर है ना। तो ध्यान से समझना, सत्ताईस का प्रॉफिट हो गया। प्रॉफिट किस पर होता है, प्रॉफिट किस पर होता है, क्रय मूल्य पर। क्रय मूल्य कितना एट्टी फाइव है, तो सौ पर कितना, तो सौ पर कितना, तो यहाँ से आप काटा कुटी करोगे तो आएगा इकतीस पॉइंट सेवन सिक्स प्रतिशत करेक्ट आंसर, है ना। चलो तो ये आपका शुद्ध आंसर हो जाएगा। यहाँ पे आप डिवाइड करते रहना, ये शुद्ध ऑप्शन ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है इकतीस पॉइंट सात और छः, क्लियर ना, प्रतिशत में। बात आपको क्लियर होने बहुत ही सिंपल और साधारण सी क्वेश्चन थी, आपको ये समझ में आ गई होगी। चलो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं मेरे भाई। चलो अगला क्वेश्चन बताना, सात पाँच और तीन के जो चतुर्थ अनुपाती है और सात और तेरह का जो तृतीय अनुपाती है के बीच का रेशियो बताओ, रेस का बीच का रेशियो, फोर्थ प्रोपोर्शनल और थर्ड प्रोपोर्शनल का रेशियो पूछा गया है, तो ध्यान देना। देखिए मैं पूछूं फोर्थ प्रोपोर्शनल है ना, फोर्थ प्रोपोर्शनल यानी चतुर्थ अनुपाती, क्लियर है ना। तो ध्यान से समझना कैसे करना है। जब भी आपको फोर्थ प्रोपोर्शनल निकालना हो तो आप फार्मूला का यूज करेंगे। क्या नंबर क्या दे रखा है पहले देखते हैं, सात दिया है और पाँच दिया है और तीन है, ये दिया है फोर्थ प्रोपोर्शनल का नंबर। तो फोर्थ प्रोपोर्शनल निकालते कैसे देना, ध्यान दें। देखिए ये ए है, ये बी है और सी है, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई यानी बी गुने सी और बट्टे में ए होगा। क्लियर ना, ये फोर्थ प्रोपोर्शनल निकालने का तरीका होता है। तो पाँच तीन पंद्रह बट्टे सात हो जाएगा। क्लियर है, आप बोलेंगे बिल्कुल सही। उसी प्रकार थर्ड है ना, थर्ड प्रोपोर्शनल निकालना है। मैं पूछूं थर्ड प्रोपोर्शनल कैसे निकाला, वो ध्यान देना।
थर्ड प्रोपोर्शनल वैल्यू दिया सात और तेरह, क्लियर ना, सात कम्मा तेरह, ये दो वैल्यू दिया गया है। तो थर्ड प्रोपोर्शन निकालने के लिए एक्स स्क्वायर और बट्टे में वाई करते हैं, क्लियर ना। एक्स स्क्वायर का वैल्यू कौन सा रखोगे इस दोनों में से, तो ध्यान देना सबसे बड़ा जो नंबर होता है वो एक्स का वैल्यू होता है, तो एक्स का यानी तेरह का स्क्वायर वन सिक्स नाइन और बट्टे में सात हो जाएगा, क्लियर। इन दोनों का रेशियो पूछा गया तो इसका रेशियो ले लो, यानी पंद्रह बट्टे सात और रेशियो एक सौ उनहत्तर बट्टे सात। और जो रेशियो होता है फ्रिक्शन में नहीं होता, तो सात से सात खत्म, कितना होगा पंद्रह अनुपात एक सौ उनहत्तर करेक्ट आंसर, क्लियर है ना, पंद्रह अनुपात एक सौ उनहत्तर करेक्ट आंसर, क्लियर है ना। तो आपको याद रखनी है फोर्थ प्रोपोर्शनल और थर्ड प्रोपोर्शनल निकालने का फॉर्मूला क्या होगा, बी गुने C upon A X square upon Y, clear ना। चलो चलो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये एक बहुत ही अच्छा और शानदार क्वेश्चन है, दिमाग लग, दिमाग लगाने वाला ये क्वेश्चन है। जो सोनल है, सोनल और अर्जुन एक साथ कार्य करते हुए संतावन दिनों में पूरा कर सकते हैं और अर्जुन और रोहन एक साथ कार्य करते हुए अड़तीस दिनों में पूरा कर सकते हैं और रोहन और सोनल जो एक साथ कार्य करते हुए थर्टी एट दिन में पूरा काम कर सकते हैं। सोनल, अर्जुन और रोहन एक साथ कार्य करते हुए उस काम को कितने दिन में कंप्लीट करेंगे ये पूछा गया है। क्वेश्चन आपने दो चार बार रीड कर लो, समझ लो कि क्या वैल्यू दे रखी है, क्या हमको फाइंड करना है, तो ये ध्यान से समझना। देखिए आर फोर एस फोर है, पहले सोनल है तो एस फोर सोनल और ए फोर अर्जुन दोनों मिलकर, दोनों मिलकर किसी काम को संतावन दिन में कंप्लीट करते हैं, है ना, दोनों मिला है तो हमने ऐड कर दिया। फिर नेक्स्ट अर्जुन और प्लस में रोहन दोनों मिलकर थर्टी एट दिन में काम को कंप्लीट करते हैं और रोहन प्लस सोनल दोनों मिलकर किसी काम को थर्टी एट दिन में कंप्लीट करते हैं, है ना। तो यहाँ तक किसी को भी थोड़ी सी दिक्कत है तो बताओ, थोड़ी सी भी दिक्कत यहाँ तक थोड़ी सी भी नहीं होनी चाहिए। अब जो आपका टाइम आ गया तो हम यहाँ से क्या निकालते हैं भाई, ये आपका टाइम है ना, तो यहाँ से एलसीएम लोगे, एलसीएम दोनों तीनों का ले लो, एलसीएम कितना होगा 114, क्लियर ना, 114। ये क्या आपका टोटल काम है, टी डब्ल्यू टोटल वर्क, क्लियर ना। तो संतावन से डिवाइड करो, कितनी बार में जाएगा, दो बार में, ये तीन बार में, ये तीन बार में, ये क्या एफिशिएंसी है, कार्य करने की क्षमता है। चलो अब ध्यान से समझना, इस काम को, इस काम को यानी 114 काम को, है ना, 114 काम को यहाँ पर देखना, 114 काम को कंप्लीट करने में कितना समय लगा ये हमको बतानी है, ध्यान से समझ लेना। देखिए सोहन और सोनल और अर्जुन दोनों मिलकर एक दिन में दो काम करते हैं, हाँ या ना, ये फिर दोनों मिलकर तीन काम करते हैं, ये दोनों मिलकर तीन काम करते हैं, क्लियर है। तो मैं पूछूं इन तीनों मिलकर सोनल, अर्जुन और रोहन तीनों मिलकर एक दिन में कितना काम करेंगे भाई, तो दोनों तीनों का एफिशिएंसी कितना है, तीन और तीन नौ और दो कितना, तीन और तीन छः और दो कितना होगा आठ, क्लियर है, आठ।
मतलब जो है, मतलब जो है ये दोनों और ये दोनों और ये दोनों सभी मिल जाएंगे तो एक दिन में आठ काम कंप्लीट करेंगे, हाँ है ना। थोड़ी सी दिमाग लगाओ, अगर मैं पूछूं ये सभी मिल जाएंगे, सभी मिल जाएंगे तो दोनों एक दिन में आठ काम को कंप्लीट करते, ये दोनों और ये दोनों ये दोनों, बोले तो छः हो गए, क्लियर ना, छः हो गए, ये एक साथ है और ये एक साथ एक साथ छः हो गए, क्लियर ना। छः तक डिजाइन से काम करते हैं तो एक दिन में कितना हम काम करेंगे, आठ काम करेंगे। आप बोलेंगे बिल्कुल सही। तो मैं पूछूं अलग अलग सोहन अर्जुन और रोहन अलग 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 साथ में ना, अलग अलग मिलकर तीनों एक दिन में कितना काम करेंगे, तो दो से डिवाइड कर दो, दो से डिवाइड करोगे तो कितना आएगा, दो से डिवाइड करेंगे चार, यानी एक दिन में चार काम कंप्लीट करेंगे, एक दिन में चार काम को कंप्लीट करेंगे। तो टोटल काम कितना है, एक सौ चौदह है, एक दिन का काम कितना है, चार है, तो चार से मल्टीप्लाई कर दो, वो सॉरी चार से डिवाइड कर दो, वो आपका टाइम निकल के आ जाएगा अट्ठाईस पॉइंट पाँच, करेक्ट आंसर। क्लियर है, हाँ या ना। नहीं तो इसको यहाँ पर ऐसे नहीं समझ में आए तो सभी को ऐड कर लो, सभी को ऐड करोगे तो ये दो एस बार होगा, ये भी दो एस बार होगा, ये दो ए बार होगा और आर आर दो बार होगा, तो उसमें से दो कम्मन निकाल लो, है ना, दो कम्मन निकाल लो, दो कम्मन निकाल लोगे तो बच जाएगा रोहन सोहन और अर्जुन, क्लियर है। और दो से डिवाइड करोगे तब भी चार आएगा। लेकिन लॉजिकली सोचो मेरे भाई, लॉजिकली सोचो, क्लियर है ना, बातें आपको समझ में, कमल लेकर भी कर सकते हैं आप, लेकिन कमल नहीं लेना है। हम समझेंगे सोहन और अर्जुन ये सभी मतलब दो दो का ग्रुप बन रहा है तो मिलकर एक दिन में आठ काम कंप्लीट करते हैं। तो मैं पूछ रहा हूँ ये तीनों का ग्रुप बने, तीन का मैं ग्रुप बनाऊँ ऐसे, है ना, ऐसे, तो एक दिन में कितना काम करेंगे, तो चार काम करेंगे ना, दो कमन आएगा, क्लियर है ना, क्योंकि दो दो है तो दो से डिवाइड किया हमने इसलिए, क्लियर है ना। नहीं तो कम्मन लेकर भी किया जा सकता है, तो कम्मन नहीं लेना है, बात है वो क्लियर है। तो अट्ठाईस पॉइंट पाँच आएगा ना, हाँ चलिए अट्ठाईस पॉइंट पाँच करेक्ट सूद भी आंसर होगा। जो अभी तक हमने जितना क्वेश्चन बताया कि आपको सभी क्वेश्चन समझ में हाँ या ना, थोड़ी सी भी डाउट नहीं होनी चाहिए, क्लियर ना। सभी क्वेश्चन को लॉजिकली हल किया है हमने, क्लियर है ना। थोड़ी सी भी डाउट नहीं है तो वीडियो को लाइक कर देना और इस चैनल पर नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब और शेयर वीडियो को जरूर करना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो, टेक केयर, जय हिंद।